नमस्कार आप देख रहे हैं पमार्थावाज खबर बारा बंकी कोठी से सिधोर कैसर गंज रोड पार करते समय यूबक को ट्रकने को चल डाला जिससे उसकी मौकी पर ही मौत हो गई यहासा देख ग्रामीडों ने रोड जाम कर दो घंटे तक प्रदर्शन किया और उच अधिकारियों को मौकी पर बुलाने की मांग करने लगे परन्तु कोठी पुलिस के समझाने पर ग्रामीड माने और पुलिस ने शब का पंचराम कर चिकिस्ता परिक्षड के लिए भेजा बुदवार को कोटी थनाचेत के सीमरावा गाउनिवासी अनिल दिख्षित 25 वर्ज पुत्र मनोज दिख्षित इनका घर सिद्धौर कैसर गंच मारगे की किनारे इस्तित है यह अपनी धन्तिया कराने की तैयारी कर रहे थे गाड़ी रोड के दूसरी तरफ खड़ी थी जिसके कारण रोड पार करते समय कैसर गंच की तरफ से आ रही तेज रफ्तार ट्रक ने कुचल डाला जिनकी मौके पर ही मौत हो गई और ट्रक ड्राइवर ट्रक सिद्धौर के दीन पनहा इस्तित पैटोल पंप पर छोड़ कर फरार हो गया जिससे गुसाए ग्रामीडों ने रोड जाम कर करीब दो घंटे तक प्रदर्शन कर पुलिस प्रसासन मुर्दावाद के नारे लगाए और उचधिकारियों को मौके पर बुलाने तथा ट्रक चालक पर कारवाही की मांग करने लगे परंतु कोठी पुलिस के काफी समझाने के बाद ग्रामीडों ने जाम खोल दिया और कोठी पुलिस ने शब को चिकिस्सा परिक्षड के लिए भेज दिया म्रतक की पिता मनोज दिक्षित ने कोठी पुलिस को दिये गए शिकायती पत्र में ट्रक कर नंबर वासंदरा थानाच्छेत की सिधोर चौकी पर तैनाथ सिपाही राजे सिंग पर चारलक को भगाने का आरोप लगा कर कारवाही की मांग की है 12 की संबदाता मुहमद अजमल की रिपोर्ट